91-92 मैं स्रीनगर के लाल चोग में तिरंगा जंडा फराने के लिए मेरी पार्टी के तरफ से एक ताय आत्रा की योजना हुई थी डॉक्टर मुल्डी मनुर जोशी जी के नेतृत्म में वो यात्रा चल रही थी और मैं उसकी ववस्ता देखता था जाने से पहले मैं प्रमु स्वामी जी के असरवार ले के गया था तो उँको पता था कि मैं कहां जा रहा हूं क्या कर रहा हूं हम पंजाब से जा रहे तो तो हमारी आक्त्रा के साथ आतंगबादियों की बीड़ हो गई हमारे कुछ साथ ही मारे गए पुरे देश में बड़ी चिंता का विश्य था कि गोलिया चली काफी लोग मारे गए थे और फिर वहीं से हम जम्मू पहुंच रहे थे हम सीने कर लाल च और मैं कुशल तो हूँ ना चलिए इश्वर तुम्हें आशिरवाद दें आओगे तो फिर मिलते हैं सुनेंगे तुमसे कुछ क्या हुआ हुआ सहज सरल मैं मुख्य मंत्री बन गया अक्षरधाम के सामने ही बीस मिटर के दूरी पर मेरा घर जहां सीम निवात्तन तो मैं वहां रहता था और मेरा आने जाने का रास्ता भी ऐसा कि जैसे ही निकलता था तो पहले अक्षरधाम शिखर के दर्शन करके ही मैं आगे जाता था तो सहज नित्य नाता और अक्षरधाम पर आतंग बादियों ने हमला बोल दिया तो मैंने प्रमुख स्वामी जी को फोन किया इतना बड़ा हमला हुआ है इतने हो गार महरान था जी हमला अक्षरधाम पर हुआ है संतों पर क्या बिती होगी गोलिया चली नहीं चली किसको क्या सारी चिंता का विशेधार के एक्षम से दूंदला सा बाता बरन था ऐसी संकट की घड़ी में इतना बड़ा आतंग की हमला इतने लोग मारे गए थे प्रमुक स्वामी जी ने मुझे कहा कहा फोन किया तो अरे भाई तेरा गर तो सामने ही है तुम्हें कोई तकलिम नहीं है न अरे मुझा बापा इस संकट की घड़ी में आप इतनी स्वस्तता पूर्वक मेरी चिंता कर रहे है उन्होंने कहां देख भाई इश्वर पे करो सब अच्छा होगा इस्वर सत्य के साथ होता है याने कोई भी व्यक्ति हो ऐसी स्थिति में मानसिक संतुलन स्वस्तता यह भीतर की गहन आध्यात्मिक शक्ति के बिना संभव नहीं है जो प्रमुक स्वामी ने अपने गुरुजनों से और अपनी तफस्या से स्थिति की थी और मुझे एक बात हमेशे आध रहती है हम लोगों को मुझे लगता है कि वो मेरे पिता के समान थे आप लोगों को लगता हो कि हम आपके गुरु थे लेकिन मुझे एक और बात की तरफ मुझा ध्यान जाता है और जब दिल्ली अक्षरधाम बना तब मैंने इस बात का उलेक भी किया था क्योंकि मुझे किसे बताया था कि योगी जी महराज की इच्छा थी कि ये मना के दड़ पे अक्षरधाम को होना जरूरी है अब उन्होंने तुम बातों बातों में योगी जी महराज के मुझे निकला होगा लेकिन वो शिष्ष देखिये जो अपने गुरू के इन शब्दों को जीता रहा योगी जी तो नहीं रहे लेकिन वो योगी जी के शब्दों को जीता रहा क्योंकि योगी जी के सामने प्रमुक स्वामी शिष्ष थे हम लोगों को गुरू के रुप में उनकी ताकत दिखती हैं लेकिन मुझे एक शिश्य के रुप में उनकी ताकत दिखती हैं कि अपने गुरू के उस शब्द को उन्होंने जी कर दिखाया और यमना के तर्टपर अक्षरधाम बना करके आज पूरे दुनिया के लोग आते हैं तो अक्षरधाम के महद्यम से भारत की महान विरासत को समझने का प्रयास करते हैं यह यूग के लिए किया हुआ काम है यह यूग को प्रेणा देने वाला काम है